हेलो एवरीवन, मैं नेहा भारद्वाज, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है लोचन एकेडमी में। देश में कोरोना वायरस की पहली वैक्सीन को तैयार कर लिया गया है। इसे कोवैक्सीन के नाम से जाना जाता है। वैक्सीन का ट्रायल इंसानों पर करने के लिए drug controller general of India की तरफ से अनुमति मिल गई है। देश में जुलाई से इंसानों पर इसके पहले और दूसरे चरण का ट्रायल शुरू किया जाएगा। तो चलिए इसके विषय में विस्तार से समझेंगे। देश में तैयार होने वाली कोरोना वायरस की पहली वैक्सीन, देश में कोरोना की पहली वैक्सीन कोवैक्सीन को हैदराबाद की फार्मा कंपनी भारत बायोटेक के द्वारा तैयार किया गया है। इसे Indian Council of Medical Research ICMR और National Institute of Virology Pune के साथ मिलकर बनाया गया है। Drug controller general of India ने कोवैक्सीन के ह्यूमन ट्रायल की मंजूरी दे दी है। इसके प्री क्लिनिकल ट्रायल कामयाब रहे थे। इसके बाद इंसानों पर ट्रायल की मंजूरी दी गई है और यह जो ट्रायल है वो जुलाई से शुरू होंगे। वैक्सीन को हैदराबाद के जीनोम वैली के बी एस एल थ्री, मतलब इसको क्या बोलते हैं, bio safety level three high containment facility में तैयार किया गया है। Drug controller general of India, central drugs standard control organisation C D S C O और स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने पहले और दूसरे चरण का ह्यूमन ट्रायल करने की मंजूरी दे दी है। भारत बायोटेक जो है इसके अलावा और भी फार्मा कंपनियां हैं जो वैक्सीन तैयार करने में लगी है। कौन-कौन से हैं? Panacea Biotec, Serum Institute of India और जाइडस केडिला, इस प्रकार की कंपनियां हैं जो वैक्सीन तैयार करने में लगे हुए हैं। आप समझेंगे ट्रायल के कितने चरण होते हैं। तो सबसे पहले कंपनी ने इस वायरस का उपयोग इनएक्टिवेट वैक्सीन विकसित करने के लिए किया था। तो इनएक्टिवेट वैक्सीन उसको कहते हैं जिस व्यक्ति में मृत वायरस का उपयोग किया जाता है और यह देखा जाता है कि सुरक्षित है या नहीं। इसके लिए इस बात की जानकारी होनी चाहिए। तो वैक्सीन को चूहों और पिग जैसे जानवरों पर प्री क्लिनिकल ट्रायल किया जाता है, उसके बाद फिर मनुष्य पर किया जाता है। तो प्रत्येक कई दवा की तरह वैक्सीन के ट्रायल का भी चार चरण है। कौन-कौन सा है इसको देखेंगे। सबसे पहला क्या है? प्री क्लिनिकल ट्रायल। यह किस पे होता है? यह जानवरों पर किया जाता है। दूसरा है human clinical trial phase one, यह लोगों के एक छोटे समूह पर होता है। तीसरा है human clinical trial phase two, यह लगभग सौ लोगों के समूह पर किया जाता है। और human clinical trial phase three, यह लगभग एक हज़ार रोगियों पर किया जाता है। भारत बायोटेक जो है, इंडिया ने अभी तक polio, rotavirus, rabies, chikungunya, Zika और जापानी इंसेफ्लाइटिस जो है जैसी बीमारियों को वैक्सीन बनाने में सफलता हासिल की है।
चलिए अब जानेंगे इस टॉपिक से संबंधित प्रश्न को। तो कोवैक्सीन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला क्या है कि देश में कोरोना की पहली वैक्सीन कोवैक्सीन को हैदराबाद की फार्मा कंपनी भारत बायोटेक के द्वारा तैयार किया गया है। दूसरा है, drug controller general of India ने कोवैक्सीन के ह्यूमन ट्रायल की मंजूरी दी है। उपर्युक्त कथनों में कौन सा कथन सत्य है अथवा असत्य है? तो केवल कथन ए सत्य है, ए, बी में केवल दो सत्य है, सी, ए और बी दोनों सत्य है, एक और दो, और डी में एक और दो दोनों गलत है। तो आप इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में जाके दे सकते हैं। आज के लिए इतना ही। Thank you.